हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं KSHITIJ KUMAR, आप सभी को मेरा नमस्कार। तो दोस्तों, हमने पिछली वीडियो में since के प्रयोग के बारे में जाना था, यानी since को कैसे प्रयोग करते हैं। अब दोस्तों, अगर आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दिया गया है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। तो दोस्तों, आज हम लोग फॉर के फॉर के प्रयोग के बारे में जानेंगे। फॉर, तो दोस्तों फॉर, फॉर मतलब आप समझ जाइए कि फॉर जहाँ पर होगा वहाँ पर अनिश्चित समय होना चाहिए, ना कि निश्चित समय। निश्चित समय होगा तो वहाँ पर since लगाना है, और फॉर यानी अनिश्चित समय होगा तो फॉर लगाना है। तो अब समझिए कि कैसे अनिश्चित और निश्चित समय में फ़र्क समझेंगे। तो मान लीजिए कहीं डेज लिखा हुआ है तो वो फॉर, वहाँ पर फॉर लिखना है। अगर वहीं पर डे का नाम लिखा हुआ है तो वहाँ पर since लिखना है। जैसे मंडे, ट्यूसडे लिखा हुआ होगा तो since लिखना है। अब दोस्तों यहाँ पर ईयर्स दिया हुआ है तो ईयर्स लिखा हुआ होगा तो फॉर लिखना है, और ईयर का नाम दिया हुआ होगा तो उसे since लिखना है। जैसे उन्नीस सौ चौंसठ, उन्नीस सौ बासठ, वैसे ही। अब दोस्तों मंथ, मंथ मतलब महीना, तो महीना जहाँ पर लिखा हुआ होगा वहाँ पर फॉर, और जहाँ पर महीना का नाम लिखा हुआ होगा वहाँ पर since. मान लीजिए आपको एक आपको सपोर्टेड एग्जाम्पल बताते हैं, जैसे दो बजे से, दोस्तों इसमें दो बजे से है तो इसे since कहेंगे क्योंकि यहाँ पर बजे है, और यहीं पर होता कि दो घंटे से, तो यहाँ पर फॉर लगाएंगे, तो इसमें दो घंटे से होना चाहिए दोस्तों, ना कि दो बजे से, तो वो since हो जाएगा। दो घंटे से इसलिए फॉर हो जाएगा। वैसे ही दोस्तों आप लोग एक घंटे से पढ़ रहे हैं तो कब के एक घंटे से, ये तो आपको पता नहीं ना है, क्योंकि दिन में तो चौबीस घंटे होते हैं और ये एक घंटे से पढ़ रहा है तो कब के एक घंटे से। वैसे you have been reading for an hour मतलब एक दिन, तो यहाँ पर फॉर, फॉर लगा हुआ है क्योंकि एक घंटा पता नहीं चल रहा है। You have been reading for an hour यानी एक महीना, माने एक, एक घंटे से पढ़ रहे हैं। वैसे ही दोस्तों सप्ताह, एक सप्ताह लिखा हुआ होगा तो एक सप्ताह लिखा हुआ है तो आपको पता नहीं कि कब के एक सप्ताह से, पिछले एक हफ्ता कि आगे के एक हफ्ता से पढ़ रहा है, इसलिए दोस्तों वहाँ पर फॉर लगेगा। अगर वहीं पर लिखा है कि वह सात दिनों से पढ़ रहा है तो वहाँ पर दोस्तों since लगेगा। ठीक है दोस्तों, और वहाँ पर अगर घंटा लिखा हुआ होगा, जैसे आपको समय निश्चित नहीं होना चाहिए कि आप कब से कब पढ़ रहे हैं, उन्नीस सौ साठ से उन्नीस सौ सत्तर पढ़ रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। वहाँ पर होना चाहिए कि आप दो बजे से पाँच बजे तक पढ़ रहे हैं, तो कब के पाँच बजे और कब के दो बजे, कल के दो बजे से परसों के दो बजे से कब से, तो वहाँ पर फॉर लगेगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों हम इतना, हम आपके लिए इतना पढ़ते हैं, पढ़ते हैं और आपको पढ़ाते भी हैं, और फिर से अपना ट्यूशन सब स्कूल का मैनेज कर कर आपके लिए टाइम इतना निकालते हैं। और फिर तो परसों तो रक्षाबंधन भी था, फिर उस दिन भी आपके लिए वीडियो बनाने के लिए आए। तो दोस्तों प्लीज़ हमारा सपोर्ट कीजिए, जल्दी से वन के सब्सक्राइबर पहुंचा दीजिए। मेरा ड्रीम है कि मैं आपको लाइव आकर पढ़ा सकूं। तो दोस्तों मिलेंगे अगली वीडियो में।